जैसा कि आपने थामनेल में देखा है सोना कितना सोना है तो कई लोगों को सोना बहुत पसंद होता है और कई लोगों को नीध ही नहीं आती है तो हम आज की वीडियो में जानेगे सोने से रिलिटेट कुछ वर्ड्स और उसके यूसज के बारे में In day-to-day life में हमें सोने से related बहुत सारे words को use करना होता है जैसे की करवत बदलना, पेट केबल सोना, नीद में चलना, और नीद नहीं आना, रात में ठोरापने सपने दे आज हाँ जानेंगे सोने से related कुछ interesting phrases और words के बारे पर तो चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहला word है सोना, सोने को हम English में बोलते हैं sleep और you can say sleeping, तो हम example के तौर पर कह सकते हैं I am sleeping, yes अगर मैं बोलू कि मुझे बहुत नीद आ रही है या उसे बहुत नीद आ रही है तो उसके लिए हम एक word उस कर सकते हैं feeling sleepy, yes so we can say that I am feeling very sleepy, yes or I am feeling sleepy then now let's know the next word अगर हमें बहुत नीद आ रही है तब तो ठीक है पर अगर हमें नीदी नहीं आती है तो उस condition को हम बोलते हैं sleeplessness और इस condition को डॉक्टरी लैंविज में बोला जाता है insomnia, okay तो हम कह सकते हैं की I am suffering with sleeplessness or I am suffering with insomnia, okay it's easy to understand I think now let's move forward कुछ लोग की आदत होती है सोते बद खराटे लेने की, हना तो उस खराटे लेने की जो वर्ब होती है क्रिया होती है उसे हम बोलते है snore, yes so हम बोल सकते हैं की he is snoring while sleeping yes, वो सोते बद खराटे लेता है okay, now next word है अगर कुछ लोगों की आदत होती है की वो नीद में जलते है yes, तो उस condition को हम बोलते है sleepwalk, yes so maybe maybe some people suffer with sleepwalk, yes तो कहते हैं की मुझे नीद में चलने की आदत है I am suffering with sleepwalk yes अब next word है देर तक सोना तो अगर कोई बहुत देर तक सोता है और आपको कहना है आपको देर तक नहीं सोना है तो आप क्या बोलोगे उसके लिए हम यूज करेंगे वर्ड sleep in Anna, देर तक मत सो Anna, don't sleep in तो sleep in जो वर्ड है और युकिन से फ्रेस है वो हम यूज करते हैं देर तक सोने के लिए तो हमें देर तक नहीं सोना चाहिए don't sleep in ओकी नव नेक्स वर्ड है आप बोलते हो ना कि सोते वक्त करवट बदलते रहते हैं इंग्लिश में हम करवट बदलने को बोलते हैं toss and turn तो अगर हमें sentence बनाना हो तो हम क्या बोलेंगे I am turning, toss and turn all night इसका मतलब मैं सही से नहीं सो पाई नव नेक्स हम देते हैं कुछ कहते हैं कि हम पेट के बल सोते हैं या पेट के बल नहीं सोना चाहिए कुछ कहते हैं कि पेट के बल सोना चाहिए तो उसे हम English में क्या करते हैं तो पेट के बल सोने को बोलते है sleep on stomach I slept on stomach Yes, I slept on stomach और अगर हम बोलते हैं कि हमें पेट के बल सोना चाहिए तो इसके लिए हम कह सकते हैं We should sleep on back Yes, पेट के बल सोने को बोलते हैं on back तो सुलाने को हम बोलते हैं put someone to bed और हम इसे अलग तरीके से बोल सकते हैं put someone to sleep okay so I hope you understand put someone to bed or put someone to sleep in this place of bed you can use sleep also इसका मतलब होता है सुलाना तो एक्सांपल के तौर पे हम कह सकते हैं did you put kids to sleep did you put kids to bed yes so I hope you understand how we use सुलाना next time देते हैं बच्चो को लोरी सुनाना बोलते हैं की लोरी सुनाया चाता है तो लोरी सुनाने को इंगलिश पे क्या होलते हैं तो इसके लिए हम बोलते हैं sing a lullaby yes sing a lullaby तो लोरी सुनाने को इंगलिश पोलते हैं lullaby तो नप मतलब है शौर्ट श्लीप, आप लोग सपने निखते होंगे ना, उसे हम इंगलेश में क्या बोलते हैं, सपने को ड्रीम, तो अगर किसी को कोई दरावना सपना आया तो हम उसे क्या बोलेंगे, तो उसे हम बोलेंगे, लेट सी एक्सामपल फर्स्ट, I had nightmare at night, nightmare होता है, मतलब दरावना सपना देखना, ठीक है, तो इसे हम इंगलेश में nightmare बोलेंगे, यानि मैंने कल रात को एक दरावना सपना देखा, yes, I hope you like this video, if you like this video, then like, subscribe and share, bye bye.